जोहार झारखंड, नमस्कार। Live Indian Guard से मैं केतकी। झारखंड में कोई आपदा तो नहीं आई है, लेकिन जो हो रहा है वो किसी आपदा से कम भी नहीं है। आपको बता दूं कि झारखंड में 21 और 22 सितंबर को झारखंड सरकार के गृह कारा एवं आपदा प्रबंधन विभाग ने इस दोनों दिनों के लिए एक नोटिफिकेशन इशू किया है। नोटिफिकेशन कहता है कि सुबह के आठ बजे से लेकर दोपहर के डेढ़ बजे तक इंटरनेट बंद रहेगा। आज जब बहुत लोग जागे और उन्होंने अपने फ़ोन को खोला, व्हाट्सएप चेक किया तो व्हाट्सएप ऑन नहीं हो रहा था, मैसेज नहीं खुल रहे थे। उनमें से कई लोग जो हैं वो परेशान हो गए। शायद हो सकता है आप भी उनमें से एक हों। बीबीएमकेयू में इस वक्त मैं हूँ और युवाओं की राय जानना चाह रही हूँ, क्योंकि सरकार का कहना है कि इंटरनेट शट डाउन उन्होंने केवल इसलिए किया है क्योंकि आज और कल जो झारखंड में JSSC CGL की परीक्षा आयोजित की गई है वो परीक्षा जो है पेपर लीक के बिना संपन्न हो पाए। तो देखिए भाई, अब मामला है सरकार का, लेकिन प्रॉब्लम्स हो रही है जनता को। तो बात करते हैं युवाओं से, क्या है उनकी राय, वो क्या सोचते हैं इस पूरे मामले पर। सबसे पहले आपका नाम जानना चाहूँगी।
राहुल कुमार गुप्ता।
राहुल, किस क्लास में हैं आप?
मैं पीजी इकोनॉमिक्स सेमेस्टर थ्री का स्टूडेंट हूँ।
राहुल, ये जो फैसला है सरकार का इंटरनेट शटडाउन का, उसे कैसे देखते हैं?
देखिए, सरकार ने सोच समझ के फैसला लिया होगा, लेकिन मेरी राय ये है कि वैसे स्टूडेंट जो जिनका सेंटर जैसे कोई गिरिडीह ज़िले से धनबाद ज़िले में उनका सेंटर पड़ा है, कतरास, राजगंज और अन्य दूर इलाका जैसे सिंदरी हो गया, बलियापुर, तो वैसे इलाकों में गिरिडीह के छात्र को वैसे लोकेशन का पता नहीं चल पा रहा है, जैसे उनका कॉलेज जिस स्कूल या कॉलेज जो भी लोकेशन उनका दिया गया है तो उन, उनको यहाँ के लोकेशन के बारे में उतना पता नहीं है और वे इस उम्मीद में थे कि हम जब भी जाएंगे गूगल मैप का यूज़ करके हम लोकेशन तक आसानी से पहुँच सकते हैं। लेकिन कल जाके रात में उनको अचानक से एक नोटिफिकेशन आता है कि कल से, कल सुबह से इंटरनेट बंद हो जाएगी, तो वे क्या करेंगे?
जी।
आखिर में उनको बहुत सारी परेशानी हो रही है, आखिर में लोकेशन तक कैसे पहुँचेंगे? ये बहुत बड़ी समस्या मेरे नज़र में सामने आ रही है।
अच्छा, एक बात, कश्मीर में आए दिन ऐसा होता रहता है इंटरनेट शटडाउन। झारखंड में जो है आज और कल के लिए कश्मीर जैसे हालात हैं, क्योंकि जो बच्चे ऑनलाइन पढ़ाई करते हैं, ऑनलाइन क्लासेस लेते हैं, उन्होंने पे किया हुआ है उसके लिए, जो वर्क फ्रॉम होम करते हैं, जो टेलीमेडिसिन या वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए डॉक्टर्स की सेवा लेते हैं, ऐसे कई सारी चीज़ें अफेक्ट हो रही हैं। इसके बारे में क्या सोचते हैं?
देखिए, ऐसा बहुत सारे सेवा है जो अफेक्ट हो रहा है, लेकिन इसमें मुझे लगता है कि सरकार को कोई अन्य रास्ता का खोज करना चाहिए, ना कि बार बार इंटरनेट सेवा को बंद करने से कोई सॉल्यूशन होने वाला मेरे नज़र में सही नहीं लग रहा है।
सही नहीं लग रहा है। चलिए ठीक है, तो बात हो रही है इंटरनेट की सेवाओं को बंद करने की। झारखंड में आज और कल इंटरनेट जो है वो उस तरीके से है जैसे कि बरसात वाले दिनों में सूरज का लोग इंतजार करते हैं, आज लोग डेढ़ बजने का इंतजार कर रहे हैं। हमारे साथ लक्ष्मण है, मास कम्युनिकेशन के विद्यार्थी हैं। लक्ष्मण, क्या फैसला सही है या गलत?
मैडम मेरे ख़यालात से तो ये फ़ैसला सही नहीं है, क्योंकि आप सरकार को ऐसा कदम उठाना चाहिए जिस जगह पे एग्ज़ाम चल रहा है उस ऐसे स्पेसिफिक जगह को आप वहाँ पे नेट बंद कर सकते हो, बट आप पूरे झारखंड में नेट बंद कर दे रहे हो, ये तो बहुत मतलब बोले तो एक तरफ से सही नहीं है, क्योंकि जो बच्चे वाईफाई के ज़रिए पढ़ाई करते हैं, अभी मैं मास कॉम का स्टूडेंट हूँ, अभी मैं क्लास जाऊँगा, मेरे क्लास में वाईफाई नेट के इससे पढ़ाई होता है, बट वो अभी हमको वो फैसिलिटी नहीं मिल पाएगा तो हम पढ़ाई नहीं कर पाएंगे ठीक से। प्लस और भी क्या दिक्कत है, जैसे मेरे प्रिय मित्र ने बताया कि कोई गिरिडीह से आ रहा, कोडरमा से आ रहा या फिर कई अन्य डिस्ट्रिक्ट से आ रहे हैं, वो गूगल मैप के यूज़ करते हैं, वो तो गूगल मैप पे के ज़रिए नहीं जा पाएगा सेंटर पे, तो उसको ये चीज़ का भी प्रॉब्लम होगा।
जी।
प्लस अभी मेरा एक भाई है जो पीडब्ल्यू में पढ़ाई होता है, उन्होंने बताया कि भैया आज नेट बंद है, हम कैसे पढ़ाई करें, तो उसका आज का क्लास भी लॉस होगा बेचारा, वो तो नीट जी का तैयारी कर रहा, तो उसको तो वहाँ पे प्रॉपर क्लास मिलना चाहिए, तो नेट के ज़रिए आज क्लास नहीं मिल पाएगा।
बिल्कुल।
प्लस और भी क्या प्रॉब्लम है, अभी आप जो प्राइवेट सेक्टर पे जॉब करते हैं, स्पेशली बहुत सारे ऐसे भी है जो वर्क फ्रॉम होम करते हैं, वर्क फ्रॉम होम करते हैं तो नेट नहीं रहेगा तो वो अपना ऑफिस पे प्रेजेंट नहीं कर पाएंगे, अपना प्रेजेंटेशन जो भी हो वो कुछ नहीं दिखा पाएंगे।
जी।
प्लस ये सरकारी मतलब ये जो झारखंड का गवर्नमेंट है, ये यहीं पे नेट बंद किया, चलो मैं मान रहा हूँ यूपी में एग्ज़ाम होता है तो वहाँ पे नेट बंद नहीं होता, वेस्ट बंगाल हमारे एग्ज़ाम होता नहीं है, और भी कई अन्य स्टेट में एग्ज़ाम होते हैं तो नहीं नेट बंद होता। अगर ज़्यादा से ज़्यादा कुछ प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है कोई, तब वहाँ पे नेट बंद किया जा सकता है, बट आप पूरे झारखंड में नेट बंद कर दे रहे हो, ये कोई सॉल्यूशन नहीं है। इसमें स्टूडेंट तो और मतलब दुविधा में पड़ जाएंगे मैडम।
जी अच्छा, क्या लगता है कि ये झारखंड सरकार की कमी को दर्शा रहा है, क्योंकि वो लगाम नहीं लगा पा रहे हैं पेपर लीक पर, और इसलिए वो सबका right to freedom of speech and expression जो है कुछ घंटों के लिए अपने कंट्रोल में लेना चाहते हैं?
एकदम ये सरकार का नाकामी मतलब छुपा ही रहे, क्योंकि आप एक तो पेपर लीक होता है उसमें कोई रोक टोक नहीं, आप जो ऑफिसर पेपर लीक करवाता आप उसे नहीं रोक पाते, उसे पकड़ नहीं पाते हैं और बोलते हैं कि नेट बंद करने से सारा सॉल्यूशन मिल जाएगा। ऐसा नहीं होता, आप तो इसमें और स्टूडेंट को दुविधा में डालते जा रहे हो। जो अपना एग्ज़ाम देना अच्छे से चाहता वो भी नहीं दे पाएगा, कोई सेंटर पे नहीं पहुंच पाएगा। मान लीजिए एक सिंपल से एग्ज़ाम्पल देता हूँ मैडम, मान लीजिए कोई गिरिडीह या बोकारो या कहीं से भी आ रहा, वो अपना कुछ प्राइवेट कार वगैरह कुछ बाइक से आ रहा, मान लीजिए उसका बाइक पे तेल ख़त्म हो जाता है, उसके पास कैश अगर नहीं है बाई चांस, और वो पेट्रोल पंप पे जाए तो वहाँ पे वो ऐसे ऑनलाइन रहते हैं तो वो हम स्कैन करके उसको पैसा भेज देते हैं, बट वो चीज़ भी अभी पॉसिबल नहीं हो पाएगा क्योंकि नेट तो बंद है पूरा।
जी। नहीं है। जी लक्ष्मण, आपको कब पता चला कि इंटरनेट शटडाउन होने वाला है?
मैडम मुझे तो कल रात ही में पता चल गया था, जब मेरा एक मित्र ने स्टेटस दिया था कि आज से इतना बजे से लेके इतना बजे तक नेट बंद रहेगा।
ओके, तो ये बात कर रही हूँ मैं झारखंड की। झारखंड जो कि जाना जाता है अपनी खनिज संपदा के लिए, लेकिन घोटालों और पेपर लीक्स के लिए भी। हमारे साथ विजय हैं, उनसे बात करती हूँ। विजय, क्या लगता है फैसला सही है सरकार का या गलत?
देखिए मैम सरकार का फैसला तो ये बिल्कुल मतलब जो भी लिए सोच समझ के, लेकिन ये मुझे नहीं लगता कि ये सही है।
ओके।
क्योंकि देखिए अगर इसका अगर चलिए मानते हैं इन, इन सब मेरे मित्रों ने जो बोला उसमें आम पब्लिक को मतलब प्रॉब्लम हो रही है।
जी।
चलिए अगर हम मानते हैं आम पब्लिक को प्रॉब्लम हो रही है और ये एग्ज़ाम सीजीएल जो एग्ज़ाम है 2015 से अभी तक चल रही है वही वाला एग्ज़ाम तो उसका अगर ये सफल हो जाती है तो चलो मानते हैं सही है, ठीक है।
जी। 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 ओके।
एक दिन के लिए कुछ घंटों के लिए अगर आम जनता को अगर अगर परेशानी सहना पड़ रहा है तो चलिए, क्योंकि हमारे स्टेट के स्टूडेंट हैं तो उनकी अगर अच्छाई होती है तो चलिए ठीक है, लेकिन यहाँ पर हमको प्रॉफिट नज़र ही नहीं आ रही है।
कुछ सहना पड़े। जी जी जी। जी जी जी। ओके।
जितन जितना कम प्रॉफिट नज़र है उससे दो गुना तीन गुना ज़्यादा इसमें मतलब परेशानी है, लॉस है।
परेशानी है। ओके।
अगर अभी हम बात करें इन छात्रों की परेशानी की बात करें, चलिए ठीक है मानते हैं छात्रों की परेशानी हुई, लेकिन इसमें सॉल्यूशन कहाँ नज़र आ रहा है? ये तो वही हो गई ना, जैसे करती है कि ऑस्ट्रिच का एक पंछी नाम है, तो वो करती है मुसीबत आने पे क्या करती है, अपना सर जंगल पे या फिर किसी ऐसी जगह पर छुपा लेती है जिससे हमको कुछ दिखे ना।
जी जी जी। जी।
तो ये वही बात होगी, JMM सरकार यही चाहती है कि प्रॉब्लम है, मानते हैं प्रॉब्लम सबको दिख रहा है, लेकिन वो अपना सर कौन सी कर रहे हैं, झाड़ी में घुसा ले रहे हैं बस, और उसको कुछ नहीं नज़र आ रहा है, तो वो क्या करना चाहती है कि चलिए सब ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, सब जनता को कुछ प्रॉब्लम ही नहीं है, हमको कुछ देखना ही नहीं है ना, कहीं पर कुछ चोरी हो रहा है हमको देखना ही नहीं है, प्रॉब्लम है ही नहीं।
जी। कोई प्रॉब्लम नहीं। जी जी जी। जी जी जी। जी जी जी। एक और सवाल है विजय, मान लीजिए अभी तो जेएसएससी की बात है, जेपीएससी में भी पेपर लीक हो सकता है और उसके अलावा जितने एग्जाम्स हों सब में पेपर लीक हो सकता है, तो क्या तीन सौ पैंसठ दिन में कितने दिन का प्लान है?
हम्म। हाँ। हाँ, बात ये, मैं इसी पे टॉपिक पे आ रहा हूँ कि ये एग्ज़ाम थोड़ी है, इस सब एग्ज़ाम की तो कतार लगी पड़ी है जहाँ पर इस तरह की दुविधाएं आती रहती है, पेपर लीक वगैरह।
जी जी जी। जी जी।
और पेपर लीक एक तरह से थोड़ी होता है, पेपर लीक इससे इसके भी और बहुत सारे वेरिएशंस हैं, उस पर आप कहाँ काम किए हैं।
ओके।
जिस तरह अभी कल कल ही को न्यूज़ आया है कि पलामू में कहीं मधुबनी या इस तरह का कुछ नाम है, वहाँ पर किसी एक कमरे में जो भी बिहार के ही जो पहले इससे भी पहले जो घटना हुई तो बिहार के युवक पकड़ाए थे पटना से, ठीक है।
जी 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 जी।
अब इस बार भी क्या है, नब्बे लाख रुपये की राशि उससे बरामद की गई है और कुछ इस तरह के तत्व मिले हैं जो एग्ज़ाम के ऊपर, लेकिन ये मतलब नोटिस करते हैं कि यहाँ पर फिर से कुछ होने वाला है, तो उसी को वहीं पर एक्शन लेके नेट बंद, तो नेट बंद का इस, ये नहीं है।
बरामद हुई। जी जी जी। जी।
अब यहाँ आती है, हम आस पड़ोस में देखते हैं, ये हो गया चलो स्टेट लेवल एग्ज़ाम लेवल बात, अब आते हैं थोड़े नेशनल सिक्योरिटी पे।
जी।
नेट बंद यानी आपका रडार बंद है ना, ट्रेन की आप लोकेशन पता नहीं सकते हैं कि कब कब कहाँ कौन सी ट्रेन है, आपदा किसी पर भी आ सकती है।
जी। बिल्कुल बिल्कुल।
ट्रेन की तो हादसाएँ हादसाएँ तो मतलब होते हैं, हादसाएँ होती जा रही है।
हादसा होता है। जी जी जी।
अब यहाँ नहीं रहेगी कुछ, अगर कुछ हो भी जाता है तो वो रिपोर्ट कैसे करेंगे। सबसे पहली बात तो एक्टिव जनता रहती है आजकल के एक्सीडेंट में, वो इन्फॉर्म करते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
जैसे कि देखा जाता है कि अभी हमारे आस पड़ोस में बांग्लादेश में भी अटैकिंग फील्ड है, चला पूरा चला पड़ा हुआ है, मणिपुर में ड्रोन हमला हुए हैं, तो अब उसके रिपोर्ट कौन देंगे?
जी। जी। बिल्कुल।
कहीं कुछ एरोप्लेन भी क्रैश होती जा रही है अभी। अगर मान लेते हैं कि फर्स्ट एड की किसी को सुविधा की ज़रूरत पड़ती है तो कैसे देंगे?
जी जी जी।
झारखंड में क्या अभी इस तरह का क्या मतलब हथकंडे अपनाई अपनाई गई है कि इस बीच जितने देर तक मतलब झारखंड में नेट बंद रहेगी उतनी देर तक झारखंड से कोई भी एरो एरोप्लेन क्रॉस नहीं करेगी। इसी टाइम पे अगर एरोप्लेन किसी दुर्घटनावश हो जाती है या फिर यहाँ पर भी तो रांची में इसका मतलब कि एयरपोर्ट बंद रखे हैं क्या?
बिल्कुल बिल्कुल।
उस तरह के तो कुछ खबर नहीं, अगर रखे भी हैं तो खबर देनी चाहिए सारे कुछ।
बिल्कुल बिल्कुल। कोई खबर कोई खबर नहीं मिल पाएगी। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो ये नेशनल सिक्योरिटी की भी बात है, क्योंकि बांग्लादेश में देखते हैं आजकल इस तरह की बात हो रही है, हमलाएँ हो रही है, दुश्मन तो लगे पड़े हैं। एक तरफ हम लोग चाइना को टैकल करते रहते हैं, ड्रोन मणिपुर में से क्यों हुआ? मणिपुर में भी ड्रोन हमला हुए हैं।
जी जी जी। अच्छा एक बात बताइएगा, क्या इस हथियार का इस्तेमाल डिजिटल मीडिया को प्रभावित करने के लिए भी किया जा सकता है कि हेमंत के विरोध में जो भी बोलेगा इस तरीके की चीज़ें हो सकती है? क्योंकि डिजिटल मीडिया भी इस पाँच छः घंटे के लिए बैठ चुकी है, क्योंकि यूट्यूब नहीं चल रहा है, Facebook नहीं चल रहा है।
तो मैम अगर JMM, वही तो हमको समझ में नहीं आ रहा, JMM सरकार की बुद्धि है भी कि नहीं। पाँच छः घंटे के लिए ना बंद करेंगे, उसके बाद तो फिर तो अराइज होगा ही।
जी।
आप इसका मतलब यही देखना चाहते हैं कि एग्ज़ाम एग्ज़ाम के ड्यूरेशन में कुछ भी नहीं हुई है, वो सीधा वीडियो को बोलेंगे कि ये तो इसके बाद की हुई, एग्ज़ाम के बाद की है, तो ये बहाना नहीं ना चलेगा।
नहीं हुई बात की है, मतलब आपने
आप सरकार के पास बहुत आई ए एस ऑफिसर हैं मानते हैं, वही बुद्धि देते हैं, लेकिन उससे भी ज़्यादा विद्यार्थी जो है ना आई ए एस की तैयारी कर रहे हैं, वो थोड़ी चुप बैठेंगे, वो भी तो इसके ऊपर आलोचना उठाएंगे ही।
जी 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 जी। तो बात हो रही है झारखंड की, और जहां एक तरफ बात की जा रही है कि ये युवाओं के बेटरमेंट के लिए है क्योंकि पेपर लीक नहीं होगा और युवाओं को रोजगार मिलेगा, लेकिन वहीं दूसरी तरफ बात ये भी हो रही है कि साढ़े छः लाख को छोड़ दिया जाए जो इस परीक्षा को दे रहे हैं, तो उसके बाद जो और युवा हैं झारखंड के वो इस पाँच घंटे में क्या करें। हेमंत सरकार को किस तरीके से वो कोस रहे होंगे, हेमंत सरकार खुद समझ रही है, क्योंकि आज इंटरनेट जो है वो जिस तरीके से बॉडी में ब्लड होता है उस तरीके से इंटरनेट का स्थान जीवन में आ गया है। कुछ लोग क्या कह रहे हैं वो आपने अभी सुना है, कुछ और लोगों से लेंगे हम उनकी राय। आप बने रहे Live Indian Guard के साथ।